पहता है बोटर का कारवा पहुच चुका है प्रदेश की सत्नागा केंद्र इंदोर इंदोर की जंता से पूछेंगे सवाल किन मुद्धों पे करेगी मतदान कॉंग्रेस किन मुद्धों पे लड़ेगी चुनाओ तो बीजेपी किन उपलब्दियों पे बनाएगी अपना जी साथ दसको तक जो डाला प्रक्ति में वो अवरोध ले डूबा कॉंग्रेस को हिंदुतु का क्रोध ले डूबा कॉंग्रेस यूही नहीं डूब गई और यही बावा तुलसीदास ने कहा है राम करदोही राम का विरोध करने वाला रामन जिमित नहीं रहा तो कॉंग्रेस पार्टी कॉनly चीज है कॉंग्रेस का कौंगरिस का अतीति वीवाजानु में गुझ्रा कउंग्रेस का और जिहादियों कि परस्ती करने में गुझ्रा और इसी कारण है कि हिंदू तुने कउंगरिस को सीरे से खारिज कर दिया हे युवां की बात सुन्ने ब्रमीत हो के बात कर रहा है यह भगवान राम का सिब नारा लगा रहा है वह उनसे हम किसी भी रूप की उमिन निकर सकते इन लोगों की आधतन है यह व्यक्तिगात आरोब लगाते रहे हैं ब्रती जन्तवार के अगर बात की जाया तो पांश लाग से जादा पांश लाग से जादा बोड से वह उमिदवार चुनाओ जीत कराए पार्टी ने फिर बरोसा जता है देखिए मुद्वों के बात करते हैं यह तो संसद में बोला के नहीं सिंदु राट करी कि नहीं हमारे ग्रह मंत्री जी ने संसद में डंके की चोट पे बोला है कि पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर भी हम लेके रहेंगे आप देश तोरने ही क्य पूचो इनके पास बच्चा क्या है यहां वहरा कभी इंदुत्व की बात करें ना कभी नों देश का विकास करा सिवाई विनाश के लावा कुछ नहीं किया इसके अलावा इनके पास कोई काम नहीं है और यह बोल रहे हैं सब्सक्राइब काम किया है मोधी जी को हाथ में कोई कटोर लेकर ने मांगा नहीं है यह पुरानी नीतियों के अधर पेसा मिला सब्सक्राइब करते हैं इसी मुद्धों की बात करते हैं जनता को क्या चाहिए जनता को क्या चाहिए इंदौर की जनता कि अगर बात कीजा है किन मुद्धों में आप लड़ेंगे वह कौन से मुद्धे जो जनता की बीच लेकर जाएंगे देखिए यह बता है पिछले पांच मरसों चांसा शंकर ललवानी जी इंदोर शहर को स्मार्ट सीटी प्रोजेक्ट में बना दिया आज एक रोड बनती है दस बार खुटती है दस बार पाइब नल है पानी नहीं है आईश्मान काड एक नहीं है आईश्मान काड है स्वास्त सब्सक्राइब नहीं है बेरोजगारी चरम पर याज इंदोर शहर के डिलोक्मेंट की बात करें आज तक नाला सापनी करवा है पंदा सु करोड़ खागा है घिला अस्पिटल चाहां चले जाए सिब आवे अस्ताओं के और बच्टा चार के लावा कुछ नहीं मिलेगा तम हाई कोड का मैस्टेट पश्चिम मंगाल में इस्तिवाद रेता भारती जन्ता पाटी याइन करता है देश की सरवच्च नहीं है लेकर रहा है जो इन्हों ने बात की कि बिकास को लेकर तेजाज नेगर के आसपास कैसी कही कालोनिया आउटर रिंग रोड के हम बात करते है इसे कही कालोनिया जहां पर अभी भी पानी नहीं है स्वास ब्योस्ताओं को लेकर उन्होंने बात किया ही वहाँ को सिच्छा को लेकर बात कर रहे हैं रोजजगारी को लेकर कांग्रेस आरोप लगा रही है क्या यह कुछ दे पाई बीज़े पीज़ेपी पंदरा साल पहले बीच साल पहले की कांग्रेस का सासन देख लो और पंदरा साल के अंदर भारती जनतापाटी का सासन देख लो आपको हर चुराए हर गली मोलने से लेकर नहीं नहीं कालोनिया और गाउं-गाउं में सड़क जुडगई हैं क्या विकास की बात करते जिनके पेले देवास जाने में घंटों लग जाते थे 20 मिनिट में देवास पोच्छता है ये विकास भारती यंदा पाइटी का रोजगार की बात कर रहे हैं और हस्पिडल की अगर ये अस्पदाल की बात कर रहे हैं तो बड़े-बड़े अस्पदालों में आईशुमान कार्ड ये उस उस समय उस समय शिवärाज सिंग्छोहान ने कितनी परिक्स्यायली पट्वारी से लगा के टिईर तकी कितने गोटाले हुए आज तक उन गोटालों को चुपाने के लिए शिवराज सिंग्छोहान को हटा करके यादों को बनाया गया इसका मतल़ा है कि बीजेबिए विक नहीं करने जा सकता हमने हमारी पार्टी ने ये राम को दूर करना काम कॉंग्रेस पार्टी ने करा हुआ है जिस पार्टी के लोग राम मंदिर के मुद्ब पार्टी छोड़के जा रही है वह से आरौप लगा के पूछ रहे हैं लिए अधर निदेशे एक ही सवाल है कि बडूने फिरिजेपी लीया और एज हिंदू मुस्लीम इसाइज सब को ईक करने का काम कर रहा है सब्सक्राइब करें दोजार एक दोजार दो तक गूगल पे रिकॉर्ड है हमारा जो बंगाली चोड़ा है इंदोर का वहाँ पे सबसे आधूल की देंसिटी राके जी सी एक को लेकर आपका क्या मत है कॉंग्रेस क्या मत है अगर इमांदारी नियत होती तो अगर आप इस समय जिन्हों नगारी करा है विपक्ष में वो इसके विरोधन बयान देते थे क्यों देते थे क्योंकि देश में एक समानता की धारा आपको लागू करना है आपको धर्म के आधार पर ये विवाजित नहीं करना है अगर कोई भी आएगा बाहर से और चड़नाती है उसका धर्म कुछ भी है अगर नियाम है तो सबके लिए सिप हिंदू मुस्लिम में डिव आज बीजेपी ओसा ही जो आधार का विरोध किस ने करा बीजेपी ने जब ना रहे तो सभी आप जो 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 कांग्रेस क्या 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 कहेंगे बात है इलेक्टराल बांड में जो रिक्षुवत करोर रुपे की भारती जन्ता पारटी में चंदा गया है उसको छुपाने के पर जिन देशों से जिन देशों से आने वाले लोगों को लाकरोब नागरिक्ता दीजारी है कर दोशदक है उनको नागरिक्ता दीजार है आफ़ोाइव जो लान पर वह फर महादर पर बड़ा आउर्वारी बड़ा ब्ला Capeya बलतकार नहीं हो सब्सक्राइब अपने भाहियों करना उनको खुद को मालब है कि आज आप व्याशी सरकार बनी से श्वराज जी कि सरकार रही है कभी हमारे मत्य प्रद्रेश मैं धंगा नीं हुआ नी तो इनके दिख्वी जा सञकाल में कभी चंदान नगर में भाटा भिकई रिया कभी आजाद नगर में पत्तर भी रहे और हिंदो के अपर इतने के दें केस लगाते थे जब यह कांग्र शायद इनको मालूमनी 2014 के बाद 13,05 भारतियों ने अपनी नागरिता भारत से त्यागी ये आपके सुबर मनियम स्वामी के रहे हैं वाई साव आपको लगता है वाई साव आपको लगता है कि जो सी ये है इस बार चुनावी मुद्द होने वाला है क्या इसका चोपशमी बिनीश लेना आती चंता पार्टि केवल आपके लिए इसे मुद्द लाती है कि यह सभी दर्म के लिए लागू होना चाहिए और द्रॉट इसके पक्षमें के बिरोध में क्या अब पश्में के विरोध में नहीं हूं ने खुद में मांगा हमको हमरे धर्म का देश ची जब उनके धर्म के इसाब से उनको धेश दे दिया गया है तो फिर उनके लाव लोगों को क्यों आपर नागरिक्टा दीजाए एक एक आज यह का विरोध कर रहे पच्चिम बंगाल के अंदर बंगला देशी बंगला देशी रोंगे ला कुछ गए इनको कोई भरक निपड़ा इनका साजनता आई मम्ता वेनर जी जब वेरोजा आखरी सवाल एक आखरी सबाल एक आखरी सवाल बीजय कर रही है वीजय पी क्या रही है राम मंदिर का निमंतर कॉंग्रे से कही नेताओं धुक रादी वह रायम मंदिर को बनाकर चुनावी फायदा लेने के लिए भार्तियंता पाइटी ने वापर आनंद पर हमारा पाइटी का वरन जी का मंत्रण तुग्रा थे। यह यह जो राम जी जो रागर यह का मंत्र झुग्राद के तो राम के होाद था है जो प्रमुक रहेंगे पहला रहेगा बिरुजगारी दूसरा रहेगा यह चांट ठीघारी दूसरा बिरुजगारी क्या मेंगे पहले लिए तीसरा रहेगा जो धर्म के नाम पर वोट मांगे वह उजागर किया जाएगा के बगवान राम को प्रूपयों किया गया पिछले तीन में पर वह सच उजागर किया जाएगा तरीके थे भगवान के नाम पर दोखा दिया गया कि अलग किया दो नहीं कर बाया था लेकिन नहीं तो उसका फल तो उनको भूग नहीं पड़ेगा आने वाले आप लोग तीन उपलब्दी बता दो तो की नूप लब्दियों के साथ हां वोड भांग रहा है। सब्सक्राइब करते हम यूपियाइब की बात करते हम यूपियाइब की बात करते पीच नंबर जीने संसंज में इस चीज का मज़ा कुड़ा है था कि आप सब्सक्राइब करते हो दस रुपे क्या धनिया और आलू खईद हो गए तो क्या वह यूपियाइब करेगा आज एफिल टावर तक भी यूपियाइब से पेमेंट लेके टिकेट करिद के आप उपर जा सकते हैं हम सिर्फ राम राम निकरते हम काम भी करते हैं यह इंद अरे प्राइब प्रतिवी जाल आकाश और पाताल हर जगह भी कारा मोगीक्ति बिचनता के बीच में क्या है चुनावी मुद्धन किस मुद्धों में नड़ा जाए पूछा बहुत चल्द मिलेंगे हम ने लोग सवा से बीटो जनलिस संजेब उखसाद मिदलेज रुपता नियूज एटे इंदोर और एक ऐसी शुरुआत हो चुके है जिसमें वोटर बोलेगा निताओं के सामने अपने मन की बात अपने मन के भेद खोलेगा चुनाव के बारे में क्या कुछ कह रहे हैं वोटर्स ये भी सुनाया हमने आपको और भी वोटर्स के बारे में आपको बताएंगे क्या वो कहना च और उसका पता भी आपको बताएंगे और संदेश भी सुनाएंगे तो आएए करते हैं शुरुवात देखते हैं वोटर क्या बोलते हैं मध्यप्रदेश के वोटर की क्या है राय जाए ऐसा कोई भी कार नहीं हुआ जिससे की जनता खुज हो सके अब इस चुनाव में जनता क्या नहीं लेगी रोड कंदिर्वान की बात हूं उसमें सीदी सिंगरी रोड में प्रश्टाचार किया है काफी अर्से से काग्जोमत हाला पूर्ती हो रही है और बेरोजगार की बात करें बेरोजगारी की बात करें यहां पर बड़े इस्तर पर बड़े पैमाने पर युवा बेरोजगार है वो लंगतार पलायान कर रहा है दरदर भटक रहा है लेकिन यह सरकार नाकाम है और अब की बार लगता है कि यहां से कांग्रेस का कंडिडेट गिजए होगा ब कि अधिन मुद्दा है इतने काफी दिनोंगे जब से मैं नगवाग 25 ताल का हो रहा हूं तब से रोड की किलब बनी हुए आफ तक और सिख्छक चेतर में भी सीधी काफी पिछड़ा हुआ है और विकास की चेतर में मेडिकल के चालेज की चेतर में हर चीज में सीधी पिछे ह मतलब कुल मिलाकर ये सरकार अगर ऐसा ही कोई वीडियो मेसेज आप भी हमें भेजना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप वो अपना रिकॉर्ड़ेड मेसेज हमें भेज सकते हैं नंबर एक बार आपको बता देते हैं 7815929855 यानि 7815929855 और यानो करें शोड़ सब्रेकिले चलाओ तेया